IB India news के इस बुलेटिन में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ अरविंद कुमार सिंह।
वर्तमान समय में जहाँ चारों तरफ एक के बाद एक हिंदू मुस्लिम का विवाद सामने आ रहा है, वहीं कुशीनगर जनपद में एक मुस्लिम व्यक्ति सन उन्नीस सौ उनसठ से दुर्गा माता की प्रतिमा का स्थापना कराकर पूजा अर्चना कराता आ रहा है। कुशीनगर जनपद के पडरौना रेलवे स्टेशन पर उनसठ वर्ष पूर्व एक बंगाल देश के स्टेशन मास्टर आया था, जिसने दुर्गा माता का मूर्ति बनवाकर बनवाकर पूजा पाठ कराया था। उसका मानना था कि स्टेशन पर कोई अप्रिय घटना न हो, इसके लिए दुर्गा माता के सभी रूपों की पूजा करना चाहिए। कुछ दिन बाद उसका तबादला हो गया। उसके बाद रेलवे स्टेशन के अगल बगल के लोगों ने प्रतिवर्ष नवरात्र में माता रानी की पूर्ति मूर्ति का स्थापना कर पूजा अर्चन करना शुरू कर दिया। तभी से धीरे धीरे जनपद के अन्य जगहों पर अन्य लोग माता का मूर्ति स्थापित करना शुरू कर दिए। पडरौना रेलवे परिसर में स्थापित होने वाले दुर्गा पूजा पंडाल के आयोजक सज्जाद अली बताते हैं कि यदि किसी भी चीज़ में आस्था हो तो उसे करना चाहिए। किसी भी धर्म को मानने के लिए अलग अलग लोगों की जरूरत नहीं पड़ती है। केवल राजनीति को जीवित रखने के लिए राजनेता सभी लोगों को अलग अलग धर्मों में बांट दिए हैं, जिससे उनको वोट मिलता रहे। सज्जाद ने बताया कि आगे भी इसी आयोजन को और भव्य तरीके से मनाने के लिए अन्य हिंदू और मुस्लिम को एकजुट करके हम मनाते रहेंगे। कुशीनगर जनपद में भी दुर्गा पूजा की धूम मची हुई है। पूरे जनपद में मां दुर्गा के पंडालों को मनमोहक रूप से सजाया गया है। मां दुर्गा की प्रतिमाओं की स्थापना के बाद पंडालों को विभिन्न प्रकार के लाइट और झालरों से सजाया गया है। बड़ी संख्या में लोग मां दुर्गा को दुर्गे का दर्शन कर रहे हैं। पडरौना, कसिया, हाटा, रामकोला, सेवरही, कप्तानगंज सहित अन्य सभी चौक चौराहों और सभी नगर पंचायतों के अलावा ग्रामीण इलाकों में भी मां दुर्गे की प्रतिमाएं स्थापित की गई है। पडरौना में मां दुर्गे को सातों रूपों की स्थापना की गई है। लोग देवी के अलग अलग रूपों का दर्शन कर रहे हैं। देवी पंडालों को दुल्हन की तरह सजाया गया है।
यहाँ पर आते हैं और लाभान्वित होते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि आज तक कोई अप्रिय घटना नहीं घटी है, ये भी एक बहुत बड़ा कारण है, इनका आशीर्वाद है।
आप मुस्लिम होने के बावजूद भी इस परंपरा को निभा रहे हैं।
देखिए, ये जो हिंदू मुस्लिम की बात है वो टोटली पॉलिटिकल है, इसके ज़्यादा कुछ नहीं कहा जा सकता है। कोई भी धर्म हुआ, हिंदू हुआ, मुस्लिम हुआ, सिख हुआ, ईसाई हुआ, कोई भी धर्म हमें प्यार मोहब्बत का पैगाम देता है, न कि नफरत का पैगाम देता है। किसी भी धर्म को मिलकर, उसके त्यौहार को मिलकर अगर मनाया जाए तो दुगनी खुशी मिलती है, दुगना उत्साह मिलता है। अगर इस चीज़ को सभी लोग अपने अंदर उतार लें तो हिंदू मुस्लिम की भावना ही खत्म हो जाएगी। लेकिन इसको जिंदा रखा गया इसलिए कि वोट बैंक की पॉलिसी चलती रहे। हम लोग हर तरह से तन मन धन से इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं और कई लोग जुड़ते भी हर साल इसमें। ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम ही लोग हैं, दो चार लोग हैं, हर साल नए लोग इसका जुड़ते हैं और आने वाले समय में हम इसको और भी भव्य तरीके से मनाएंगे।